हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका MIC CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, कल के क्लास में हमने बात किया trigonometry के बारे में। Trigonometry के बारे में कल हमने सीखा उसके कुछ बेसिक्स, क्योंकि बिना बेसिक्स के हम क्वेश्चन को आराम से नहीं कर सकते। तो कल के क्लास में हमने trigonometry में समकोण त्रिभुज के बारे में देखा और कुछ अनुपात के बारे में बात किया। मान लीजिए ये हमारे पास एक समकोण त्रिभुज दे रखा है, तो इन समकोण त्रिभुज के आधार पे हमने कुछ रेशियो की बात करी थी। मान लीजिए ये हमारे पास समकोण त्रिभुज है तो इसका एक एंगल 90 डिग्री होगा। और इस समकोण त्रिभुज के लिए कल हमने जो रेशियो सीखा था वो हमारे पास छः रेशियो निकल के आए थे, छः अनुपात निकल के आए थे। और वो अनुपात थे साइन थीटा। इनके भुजाओं की बात करें तो इसको हमने नाम दिया था लंब, इसको नाम दिया था आधार और इसको नाम दिया था कर्ण। और इनके इनके आधार पर हमें जो भुजाएं मिल, भुजाओं का अनुपात मिला था वो था साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण। सेकंड जो अनुपात था वो कॉस थीटा था, ये था हमारे पास आधार बटा कर्ण। कर्ण। थर्ड की बात करें तो हमारे पास था tan theta और ये tan theta था लंब बटा आधार। बाकी के जो तीन अनुपात थे ये इन्हीं के उल्टे थे। मान लीजिए जो इनका अनुपात उल्टा था वो हमने लिखा था कर्ण बटा लंब, और जब हमने इसको कर्ण बटा लंब लिखा था तो ये साइन थीटा ना होके ये हो गया था कोसेक थीटा। कॉस थीटा की बात करें तो अनुपात निकल के आया था आधार बटा कर्ण, और जब हम इनको पलट देते हैं तो ये अनुपात हो जाता है कर्ण बटा आधार, और अब इसका नाम बदल के हो जाता है सेक थीटा। इसके बाद हमें मिला था लंब बटा आधार। ये जब पलटता है, ये जब उल्टा होता है तो ये हो जाता है आधार बटा लंब।
और अब इनका नाम टेन ना रह के ये कॉट थीटा बन जाता है। तो ये हमारे पास कुछ छः अनुपात छः रेशियो निकल के आया था। और अब हम अगर trigonometry में कुछ नई चीज़ें सीखना चाहें तो फिर क्या सीख सकते हैं। इसके पहले हमने बात किया था, part 1 में हमने बात किया था पाइथागोरस प्रमेय के बारे में। पाइथागोरस प्रमेय में हमने देखा था कि पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार होता है कर्ण स्क्वायर बराबर का लंब स्क्वायर और प्लस का आधार स्क्वायर। ये हमारा चैप्टर है trigonometry. इसको और तरीकों से हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं लंब का स्क्वायर ये हो जाएगा, आधार को हम इधर भेज देंगे तो ये हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर। एक और तरीके से हम लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं आधार का स्क्वायर ये हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर माइनस का लंब का स्क्वायर। अगर इन अनुपात को हम देखें तो कहीं ना कहीं हमें अनुपात के हर में कहीं ना कहीं हमें कर्ण देखने को मिल रहा है या फिर हमें लंब देखने को मिल रहा है और कहीं ना कहीं हमें आधार देखने को मिल रहा है। तो आपके बुक में कुछ सर्वसमिकाएँ दी रहती हैं जिसको आप रटते हैं और उन्हीं सर्वसमिकाओं को यहाँ हम देखने जा रहे हैं। तो मान लीजिए ये पहला तरीका है पाइथागोरस प्रमेय को रिप्रेजेंट करने का, जिसको हमने लिखा है कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर और प्लस आधार का स्क्वायर। तो हमने देखा अनुपात में कहीं ना कहीं हमें कर्ण देखने को मिल रहा है, कहीं ना कहीं हमें लंब देखने को मिल रहा है और कहीं ना कहीं हम आधार देखने को मिल रहा है। तो बारी बारी करके हम एक एक के बारे में बात करेंगे। पहले हम देख लेते हैं कर्ण की बात करें तो अगर हम दोनों तरफ कर्ण से भाग दे दें, कर्ण स्क्वायर से भाग देने पर चलिए हम भाग दे के देखते हैं। ये रहा हमारे पास कर्ण का स्क्वायर, यहाँ हमने कर्ण के स्क्वायर से इसको भाग किया। आगे लिखा मिलता है लंब का स्क्वायर, इसको भी हमने कर्ण के स्क्वायर से डिवाइड किया। फिर है आधार का स्क्वायर, इसको भी हमने कर्ण के स्क्वायर से डिवाइड किया। तो हमें रिजल्ट मिलता है कि ये कर्ण से कर्ण कैंसिल होकर हमें मिल जाता है वन। और इसको और हम लिखना चाहें तो तरीके से लिख सकते हैं लंब बटा कर्ण का होल स्क्वायर। इसको लिख सकते हैं आधार बटा कर्ण का होल स्क्वायर। अब बात करें इन अनुपात का, तो ये अनुपात है लंब बटा कर्ण। इन अनुपात को देखें तो हमें देखने को मिल रहा है लंब बटा कर्ण, यानी कि लंब बटा कर्ण किसकी वैल्यू है, साइन थीटा की। तो जहाँ लंब बटा कर्ण लिखा हमें मिलेगा वहाँ हम लिख सकते हैं साइन थीटा। तो यहाँ हम लिखते हैं वन, इसकी जगह पे लिख सकते हैं हम साइन थीटा का होल स्क्वायर। बात करें आधार बटे कर्ण की, तो यहाँ अगर हम देखते हैं तो ये हमारे पास है अनुपात आधार बटा कर्ण, जो कि हमारे लिए कॉस थीटा का काम कर रहा है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं कॉस थीटा का होल स्क्वायर। फर्दर इनको हम देखते हैं तो ये हमारे पास निकल के आता है वन के लिए। अगर हमारे पास कहीं लिखा है sine square theta plus cos square theta, तो ये आइडेंटिटी निकल के आती है कि इसकी वैल्यू वन होता है। आगे जब हम क्वेश्चन करेंगे तो हम देखेंगे कि इसकी मदद से हमें कितना कंफर्ट महसूस होता है क्वेश्चन को सॉल्व करने में। इसको और तरीके से लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। अगर हम बात करें कॉस स्क्वायर थीटा की, तो कॉस स्क्वायर थीटा साइन इधर आएगा तो ये one minus sine square theta. और तरीके से लिखना चाहें साइन के रूप में तो साइन का टर्म हमें मिलेगा साइन स्क्वायर थीटा, ये मिल जाएगा one minus cos square theta. इसका मतलब जहाँ कॉस स्क्वायर थीटा लिखा है वहाँ हम ये भी लिख सकते हैं one minus sine square theta, या फिर जहाँ साइन स्क्वायर थीटा लिखा है वहाँ हम लिख सकते हैं one minus cos square theta. अब हमें एक आइडेंटिटी याद होगी कि अगर a minus a square minus b square कहीं लिखा है तो इसको हम लिख सकते हैं ए प्लस बी और दूसरे कोष्टक में लिख सकते हैं ए माइनस बी।
तो इन्हीं को अप्लाई करके हम इसको और किस तरीके से लिख सकते हैं उस पर ध्यान देते हैं। तो इसको हम लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर थीटा बराबर ये रहा A square minus B square. तो एक ब्रेकेट ब्रैकेट में लिखेंगे वन माइनस साइन थीटा और सेकंड ब्रैकेट में लिखेंगे one plus cos theta, sorry one plus sine theta. अगर बात करें इसकी, तो ये हमारे पास दिया है sine square theta equal to one minus cos square theta. तो यहाँ भी हमें देखने को मिलता है A square minus B square. तो अगर ऐसा है तो हम लिख सकते हैं A plus B into A minus B. तो यहाँ हम लिख सकते हैं one plus cos theta into one minus cos theta. तो ये पहला सर्वसम का हमें मिला वन के लिए कि अगर sine square theta plus cos square theta कहीं लिखा गया है तो वहाँ हम वन लिख सकते हैं, या फिर कहीं कॉस स्क्वायर थीटा लिखा गया है तो उसकी जगह लिख सकते हैं one minus sine square theta, या फिर कहीं साइन स्क्वायर थीटा लिखा गया है तो उसकी जगह लिख सकते हैं one minus cos square theta. तो इनको आप नोट कर लीजिए, फिर हम फर्दर बात करते हैं, कुछ और चीज़ें सीखते हैं, कुछ और आइडेंटिटी को देखते हैं, कुछ नई सर्वसमिकाएँ अभी और निकल के आएंगे, इनको आप नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बात करते हैं। चलिए कुछ और देखते हैं। तो ये हमारे पास निकल के आया पहला सर्वसमिका जो कि है sine square theta plus cos square theta equal to one. इनको हमने और तरीके से लिखा तो हमने देखा कि हम कॉस स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं one minus sine square theta, और अगर हम साइन स्क्वायर थीटा को लिखना चाहें तो लिख सकते हैं one minus cos square theta. चलिए, हमें अनुपात में कहीं ना कर्ण देखने कहीं ना कहीं कर्ण देखने को मिला था, तो इसलिए हमने उसको कर्ण से डिवाइड किया था। अब अनुपात में हमें लंब भी देखने को मिल रहा है, तो सेकंड कंडीशन में हम इसको लंब से डिवाइड करते हैं। तो मान लीजिए इसकी बात अगर हम करें, ये हमारे पास दिया है लंब का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर और माइनस का आधार का स्क्वायर।
तो हम दोनों तरफ लंब स्क्वायर से डिवाइड करते हैं, दोनों तरफ लंब स्क्वायर से भाग देने पर भाग देते हैं तो ये रहा लंब स्क्वायर, इसको हम लंब स्क्वायर से अगर डिवाइड करते हैं, कर्ण स्क्वायर, इसको भी हम लंब स्क्वायर से डिवाइड करते हैं, माइनस आधार स्क्वायर और इसको भी हम लंब स्क्वायर से डिवाइड करते हैं तो ये हमारे पास कैंसिल होके मिलता है वन। कर्ण बटे लंब, इसको तरीके से लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं कर्ण बटा लंब का होल स्क्वायर माइनस का आधार बटा लंब का होल स्क्वायर। हमारे पास छह अनुपात हैं और इन अनुपात को देखें तो अगर कर्ण बटा लंब की बात करें तो कर्ण बटा लंब के लिए हम इसको लिख सकते हैं कॉसेक थीटा, कोसेक थीटा। बात करें हम आधार बटा लंब की, तो आधार बटा लंब के लिए हम लिख सकते हैं कॉट थीटा का होल स्क्वायर। इसको हम यहाँ लिखते हैं तो ये जो हमारे पास वन के लिए आइडेंटिटी निकल के आती है वो है कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस का कॉट स्क्वायर थीटा और इसकी वैल्यू होती है वन। यहाँ हम A square minus B square का अगर फार्मूला अप्लाई करें तो ये मिलता हमें one equal to cosec theta minus cot theta into cosec theta plus का कॉट थीटा। और तरीके से लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं, अगर हम बात करें कोसेक स्क्वायर थीटा की तो इसको लिख सकते हैं one plus cot square theta.
और बात करें कॉट स्क्वायर थीटा की, तो इसको लिख सकते हैं cot square theta equal to cosec square theta minus का वन। तो ये दूसरी आइडेंटिटी निकल के आती है वन के लिए कि cosec square theta minus cot square theta equal to one. इसको भी आप नोट कर लीजिए, फिर मैं इसको मिटाता हूँ और एक नई सर्वसमिका को देखते हैं। तो यहाँ से हमें मिला कि अगर हम यहाँ लंब से डिवाइड करते हैं तो जो हमारे पास सर्वसमिका निकल के आती है कि अगर कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस का कॉट स्क्वायर थीटा कहीं हमें लिखा मिल जाए, कहीं दिख जाए, तो उसकी जगह पर हम आराम से वन लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक और सर्वसमिका की बात करते हैं। हमने इस पाइथागोरस प्रमेय को कर्ण स्क्वायर से डिवाइड किया, फिर हमने लंब स्क्वायर से डिवाइड किया और अब हम आधार से डिवाइड करने जा रहे हैं। तो लिखेंगे यहाँ हम दोनों तरफ तरफ आधार स्क्वायर से भाग देने पर। चलिए देखते हैं। तो ये रहा हमारे पास आधार का होल स्क्वायर अपान आधार का होल स्क्वायर इक्वल टू कर्ण का होल स्क्वायर बटे में आधार का होल स्क्वायर माइनस लंब का होल स्क्वायर अपान आधार का होल स्क्वायर वर्ग। आधार से आधार कैंसिल होके हमें वन देता है। इसको और तरीके से लिखना चाहें तो ये हो सकता है कर्ण बटा आधार का होल स्क्वायर और माइनस का लंब बटा आधार का होल स्क्वायर। अगर हम बात करते हैं इन अनुपात का, तो ये रेशियो जो हमारे पास देख रखा है कर्ण बटा आधार, तो कर्ण बटे आधार के लिए लिख सकते हैं हम सेक थीटा। तो ये रहा हमारे पास वन, इसकी जगह हम लिख सकते हैं सेक थीटा का होल स्क्वायर और माइनस, बात करें लंब बटा आधार की, तो यहाँ दिया गया है लंब बटा आधार, इसकी जगह पे हम लिख सकते हैं tan थीटा का होल स्क्वायर। फर्दर इसको लिखना चाहें तो ये हमारे पास हो सकता है one equal to sec square theta minus का टेन स्क्वायर थीटा। तो अगर इसको और तरीके से लिखना चाहें तो ये हमें दिख रहा है कि a square minus b square. तो वन के लिए हमें एक और आइडेंटिटी, एक और सर्वसमिका मिला कि सेक स्क्वायर थीटा माइनस का tan square theta equal to कितना होता है, वन होता है। यहाँ अगर हम a square minus b square को अप्लाई करते हैं तो वहाँ से निकल के आता है a plus b into a minus b. तो ये रहा हमारे पास sec theta plus tan theta into sec theta minus का टेन थीटा। इसको और तरीक़ों से हम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं sec square theta one plus tan square theta. इसको और तरीके से लिखना चाहें तो tan square theta equal to sec square theta minus का वन। तो हमने वन के लिए थ्री आइडेंटिटीज को देखा, तीन सर्वसमिकाओं को देखा, जो कि हम आगे डिस्कस करते हैं। आप इनको नोट कर लीजिए, फिर मैं इसको मिटाता हूँ। तो हमारे पास तीन सर्वसमिकाएँ निकल के आई हैं और जो कहीं ना कहीं क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हमारी मदद करेंगे। जब मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा NCERT के, तो वहाँ आपको दिखाऊंगा कि कैसे हम इनका यूज करते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास तीन सर्वसमिकाएँ निकल के आई थी, जिसको हमने देखा कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस का cos square theta equal to one. उसके बाद निकल के आया था कोसेक स्क्वायर थीटा माइनस का cot square theta equal to one. तीसरे की बात करें तो sec square theta minus tan square theta equal to one. कल की क्लास में हमने देखा था कि sine theta into cosec theta equal to one. उसके बाद देखा था हमने cos theta into sec theta equal to one. फिर हमने देखा था tan theta into cot theta equal to one. फिर हमने देखा आज की क्लास में कि sine square theta plus cos square theta equal to one. और फिर हमने देखा कि cosec square theta minus cot square theta equal to one. Further बात करें तो हमने देखा कि sec square theta minus tan square theta equal to one.
तो ये सारे तीन सर्वसमिकाएँ जो हमने देखा वो आपको याद होने चाहिए। और अगर आप ये जान लेते हैं कि ये सर्वसमिकाएँ आई कहाँ से हैं तो आपको फिर रटने की ज़रूरत नहीं होती है। तो चलिए इनको नोट कर लीजिए और हम आगे बढ़ते हैं। कुछ और चीज़ trigonometry में सीखना चाहें तो इस समकोण त्रिभुज की मदद से है हम और क्या सीख सकते हैं सकते हैं उस चीज़ को देखते हैं। तो इन आइडेंटिटी को आइडेंटिटी को आप अपने दिमाग में रखें, क्योंकि क्वेश्चंस जब हम करेंगे तो इनकी मदद से हम क्वेश्चंस को करने वाले हैं। मैं मिटाता हूँ। कुछ और नई चीज़ें आप इसमें सीखने वाले हैं और वो नई चीज़ें और क्या हैं। जैसे मान लीजिए हम बात करें कि ए के सामने वाली भुजा को हमने क्या नाम दिया, ए, बी के सामने वाली भुजा को हमने नाम दिया बी, और सी के सामने वाली भुजा को हमने नाम दिया सी। मान लीजिए हमारे पास एंगल है थीटा, दूसरा एंगल है 90 डिग्री, तो तीसरा कितना होगा? तीसरा हम निकालते हैं। माना त्रिभुज ए बी सी में हमें पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो हम लिखेंगे angle A plus angle B और plus angle C equal to one hundred eighty degree. Angle A हमें निकालना है, एंगल बी हमारे पास थीटा दिया है और एंगल सी का मान है 90 डिग्री। तो यहाँ से लिखेंगे हम angle A plus angle theta equal to one hundred minus ninety degree. इसको इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा angle A plus angle theta बराबर 90 डिग्री। तो ये होगा angle A equal to 90 minus theta. तो जो हमारे पास एंगल ए निकल के आ रहा है वो है 90 माइनस थीटा। अब बात करें इनके लंब की, तो अगर हम बात करें इस थीटा की, तो इस थीटा के लंब इसके सामने का होगा, यानी कि ये होगा लंब ए सी। और अगर इस एंगल की बात करेंगे, इस कोण की बात करेंगे 90 माइनस थीटा के लिए, तो इसके सामने की जो भुजा होगी वो लंब का काम करेगा। जैसे थीटा के लिए लंब लंब, ये होगा आपका बी सी, सॉरी ये होगा आपका ए सी। बात करें 90 माइनस थीटा की, तो इसके लिए लंब, लंब होगा बी सी, जिसको हमने ए नाम दिया। तो चलिए कुछ रेशियो को देखते हैं जिसको हमने पिछली क्लास में सीखा। एक था हमारे पास साइन थीटा, साइन थीटा था लंब बटा कर्ण। तो इस थीटा के लिए, इस थीटा की हम बात कर रहे हैं, तो इस थीटा के लिए लंब होगा ये ए सी, जिसको हमने नाम दिया है बी, और इसके लिए आधार होगा बी सी, जिसको हमने नाम दिया है ए। तो साइन थीटा के लिए होगा लंब बटा कर्ण, साइन थीटा के लिए दिया है लंब बटा कर्ण, कर्ण हमने सी माना है, तो ये होगा बी अपान सी। बात करें कॉस थीटा की, तो कॉस थीटा होता है आधार बटा कर्ण, तो इसके लिए ये आधार का काम करेगा, करेगा और ये कर्ण होगा, तो ये होगा ए बाई सी। बात करें टेन थीटा की, तो ये होगा लंब बटा आधार, लंब हमारे पास बी है और आधार को हमने ए माना है। बाकी के तीन इन्हीं के अपोजिट होते हैं। बात करें साइन थीटा का उल्टा, अगर हम उल्टा करते हैं सी अपान बी करते हैं, तो ये अब साइन थीटा ना रह के कॉसेक थीटा बन जाता है। यही बात करें इस अनुपात की, तो अगर हम इनको पलट दें, उल्टा कर दें, तो ये हो जाएगा सी अपान ए, और फिर ये कॉसेक थीटा ना रह के बन जाता है सेक थीटा। बात करें इस अनुपात का बी अपान ए का, तो ये अब टेन थीटा ना रह के अगर इनको हम पलट देते हैं तो ये हो जाता है ए अपान बी, और अब ये टेन थीटा ना रह के बन जाता है कॉट थीटा। तो ये सारे रेशियो, ये सारे अनुपात जो निकल के आए हैं वो हैं थीटा के लिए। चलिए कुछ और देखते हैं। अगर हम बात करें इस एंगल के लिए 90 माइनस थीटा के लिए, तो इसके लिए लंब का काम करेगा इसके सामने वाली भुजा जो कि है बी सी, और जिसको हमने क्या बोला है ए। 90 के सामने वाला जो भुजा होती है वो कर्ण होती है, वो फिक्स रहती है, वो नहीं चेंज होती। इसके लिए आधार का काम करेगा ए सी, जिसको हमने नाम दिया है बी। तो चलिए लिखते हैं। अगर हम बात करें साइन 90 माइनस थीटा, तो इसके लिए जो लंब का काम करेगा वो होगा हमारा बी सी, जिसको हमने नाम दिया है ए।
तो साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण। लंब हमारे लिए ये होगा और कर्ण वही होगा, तो ये ए अपान सी, ए अपान सी यहाँ हम अगर देखें तो कहीं ना कहीं हमें ए अपान सी देखने को मिलता है, यानी कि ए अपान सी जहाँ लिखा हुआ है वहाँ हम लिख सकते हैं साइन 90 माइनस थीटा। तो ए अपान सी इसकी जगह हम लिख सकते हैं 90 माइनस साइन 90 माइनस थीटा। तो साइन 90 माइनस थीटा। दूसरी बात करें हम कॉस 90 माइनस थीटा के लिए, तो कॉस थीटा बराबर होता है आधार बटा कर्ण, और इस एंगल के लिए लंब का काम ये करेगा और आधार का काम ये करेगा, कर्ण हमारा वही रहेगा। तो ये हो जाएगा बी बटा सी, आधार बटा कर्ण। तो अगर यहाँ हम देखें तो कहीं ना कहीं हमें बी अपान सी देखने को मिलता है, और जहाँ बी बटे सी लिखा है वहाँ हम कॉस 90 माइनस थीटा लिख सकते हैं। तो ये हो गया कॉस 90 माइनस थीटा। अब अगर हम बात करें टेन थीटा की, तो हमारे पास निकल के आता है लंब बटा आधार। तो इस एंगल के लिए लंब का काम ये करेगा और आधार का काम ये करेगा, तो इसको हम लिखेंगे लंब बटा आधार। तो अगर ए अपान बी क्या है टेन थीटा, यहाँ हम देखें तो कहीं ना कहीं हमें ए अपान बी देखने को मिलता है, ए अपान बी। तो जहाँ ए अपान बी लिखा गया वहाँ हम लिख सकते हैं, सॉरी बच्चे, टेन नाइन्टी माइनस थीटा है, टेन नाइन्टी माइनस थीटा। तो यहाँ हम लिख सकते हैं टेन नाइन्टी माइनस थीटा। बाकी इनके अपोजिट होते हैं साइन की, अगर हम इनको पलट देते हैं, ये ए अपान सी ना लिख के सी अपान ए लिखते हैं, तो ये हो जाता हमारे पास कॉसेक 90 माइनस थीटा। इनको अगर हम पलटते हैं तो ये होगा सी अपान बी, और अब ये कॉस ना रह के बन जाएगा सेक 90 माइनस थीटा। तो अगर हम देखें सी अपान ए, तो कहीं ना कहीं हमें सी अपान ए देखने को मिलता है, तो यानी कि सी अपान ए की जगह हम लिख सकते हैं कॉसेक 90 माइनस थीटा। तो ये हो गया कॉसेक 90 माइनस थीटा। कहीं देखें हम सी अपान बी, तो अगर हमें सी अपान बी देख देखें तो यहाँ मिलता है हमें कि सी अपान बी को हम लिख सकते हैं सेक 90 माइनस थीटा। एक रेशियो हमारे पास और बचता है जिसको हम नाम देते हैं कॉट, और इन्हीं को पलटने पर वो मिलता है। अगर हम लिख दें बी अपान ए तो ये मिलता है कॉट 90 माइनस थीटा। तो ये हमारे पास बी अपान ए यहाँ देखने को मिलता है और यहाँ हम लिख सकते हैं कॉट 90 माइनस थीटा। तो अगर हम इन अनुपात को मिटाते हैं तो कुछ और चीज़ें हमें समझ में आती हैं जो कि क्या है। अगर मान लीजिए इनको हम मिटाते हैं तो यहाँ से हमें एक बात समझ में आती है कि साइन थीटा बराबर होता है cos 90 minus theta, cos theta बराबर होता है साइन 90 माइनस थीटा। देखें हम टेन की बात करें तो टेन थीटा बराबर होता है cot 90 minus theta. Cos theta की बात करें तो ये होता है sec minus sec 90 minus theta, और सेक की बात करें तो ये हमारे पास होता है कॉस सेक 90 माइनस थीटा, और कॉट की बात करें तो ये हमारे पास होता है टेन 90 माइनस थीटा। इनको देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, मिटाते हैं। तो जो बात हमें समझ में आती है वो ये है कि मान लीजिए हमारे पास लिखा गया है साइन 90 माइनस थीटा, तो इसको हम लिख सकते हैं कॉस थीटा। कहीं हमारे पास लिखा गया है कॉस 90 माइनस थीटा, तो इसको लिख सकते हैं साइन थीटा। इसका मतलब हमें ये पता चलता है कि ये एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं। यही हम देखें, अगर कोसेक 90 माइनस थीटा तो वो हमारे पास निकल के आता है सेक थीटा। यही अगर हम बात करें सेक 90 माइनस थीटा तो वो हमारे पास निकल के आता है कोसेक थीटा। और अगर हम बात करें टेन 90 माइनस थीटा तो वो हमारे पास निकल के आता है कॉट थीटा। और अगर हम बात करें कॉट 90 माइनस थीटा तो निकल के आता है टेन थीटा। यहाँ से बच्चे हमें एक बात समझ में आती है कि ये दोनों भी एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं और यहाँ भी एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं।
तो यहाँ से एक और बात हमें समझ में आई, trigonometry को समकोण के मदद से हमने कुछ और चीज़ें सीखा, जो हमें मिला कि साइन 90 माइनस थीटा का मान होता है कॉस थीटा और कॉस 90 माइनस थीटा का मान होता है sine theta. Cosec 90 minus theta का जो मान होता है वो सेक थीटा होता है और सेक 90 माइनस थीटा का जो मान होता है वो कॉसेक थीटा होता है। फर्दर हम बात करें तो टेन 90 माइनस थीटा का जो मान होता है वो कॉट थीटा होता है और कॉट 90 माइनस थीटा के जो मान होता है वो टेन थीटा होता है। इनको आप नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। समकोण त्रिभुज की मदद से कुछ और बातें अगर हम सीखना चाहें trigonometry में तो मैं कुछ और नई बातें आपको बताता हूँ। मैं इसको साफ़ कर दूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ कि मैं आपको क्या समझाने वाला हूँ और क्या बताना चाहता हूँ। कल के क्लास में हम कुछ NCERT के एक्सरसाइज के क्वेश्चन करेंगे। आप जब तक मैं बेसिक बता रहा हूँ आप अपना बेसिक अच्छा कर लीजिए, फिर आप देखेंगे कि आपसे क्वेश्चन अपने आप बनने लगेंगे। मान लीजिए हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है और यहाँ एक कंडीशन आपको मिलती है कि जो भुजा AC है और भुजा BC है, इस कंडीशन में हम दोनों को बराबर मानते हैं। अगर मान लीजिए इसकी लेंथ है ए, तो इसकी भी कितनी है ए। अब हम बात करें AB की, तो हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा एक समद्विबाहु त्रिभुज कि अगर दो, अगर किसी त्रिभुज में किसी त्रिभुज के दो भुजाएं आपस में बराबर हैं तो उनके आमने सामने का कोण भी बराबर होगा। जैसे मान लीजिए एक भुजा है AC और दूसरा है BC और इन दोनों की वैल्यू इक्वल है, यानी कि ये भुजा इस भुजा के बराबर है, तो हमने पढ़ा था कि इनके आमने सामने का कोण भी बराबर होगा। अब ये एंगल कितना होगा, मान लीजिए हमने, हम जानते हैं कि किसी भी त्रिभुज में तीनों कोणों का मान होता है 180 डिग्री। हमारे पास एक एंगल दे रखा है 90 डिग्री, तो बाकी दो एंगल का योग हमें 90 डिग्री मिलने वाला है। तो हम कहते हैं कि अगर ये दोनों एंगल ए एंगल बी के बराबर होगा तो ये इस कंडीशन में तभी पॉसिबल हो सकता है जब ये 45 डिग्री हो और ये भी कितना हो 45, क्योंकि हम जानते हैं किसी समकोण त्रिभुज सॉरी किसी त्रिभुज में तीनों कोणों का मान 180 ही होता है।
तो अगर किसी त्रिभुज में दो भुजाएं बराबर हैं तो उनके आमने सामने की कोण भी आपस में बराबर होते हैं। हमारे पास थोड़ा और आगे बात करें, हमारे पास भुजा दिया है बी सी ए सी। बात करें इस एंगल, तो इस एंगल के लिए ये आधार का काम करेगा और ये लंब का काम करेगा। कर्ण हमें नहीं पता है, तो with the help of Pythagoras, Pythagoras तो पाइथागोरस के मदद से हम कर्ण की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इसको लिख सकते हैं ए बी का होल स्क्वायर, जो कि हमारे लिए कर्ण का काम कर रहा है, होगा लंब यानी कि ए सी का होल स्क्वायर, और होगा आधार जो कि बी सी का होल स्क्वायर। कर्ण हमें फाइंड आउट करना है। ए सी हमारे पास दिया है ए का स्क्वायर और बी सी की जगह भी ए है, ए का स्क्वायर। ए बी जो हमारे पास निकल के आएगा टू ए स्क्वायर, और जब यहाँ से ए बी की वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे तो ये होगा रूट ए स्क्वायर, और यहाँ से ए बी की वैल्यू निकल के आएगी रूट टू ए। तो इसकी जो वैल्यू होगी रूट टू ए। अब पहले तो हम यहाँ आज दो दिन से हम सिर्फ यहाँ थीटा की बात कर रहे थे, थीटा लिख रहे थे, और यहाँ हमें एंगल 45 45 मिल गया है। तो अगर हम बात करें साइन थीटा की, तो हम लिख सकते लिखते थे साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण, यानी कि इसकी अगर हम बात करें इस थीटा की, इस थीटा की बात करें तो इसके लिए लंब का काम करेगा ए, लंब बटा कर्ण होता है, और लंब हमारे लिए दे रखा है ए, और बात करें कर्ण की तो वो रूट टू ए है। ए से ए कैंसिल होके मिलता है वन अपान रूट टू। तो यहीं से साइन फोर्टी फाइव डिग्री का जो मान मिलता है वो होता है वन अपान रूट टू। आपके बुक में दिया रहता है और आप रटते जाते हैं रटते जाते हैं, पर वो साइन फोर्टी फाइव का मान जो निकल के आता है यहीं से निकल के आता है। बात करें हम कॉस थीटा की, तो उसके लिए होता है आधार बटा कर्ण। तो अगर हम बात करें कॉस थीटा की जगह हमारे पास 45 दे रखा है, तो कॉस 45 तो ये निकल के आएगा ए अपान रूट टू ए, ए से ए कैंसिल होगा और इस तरीके से हमारे पास कॉस 45 का मान जो आएगा वो वन अपान रूट टू होगा। बात करें टेन थीटा की, तो टेन थीटा को हम लिखते हैं लंब बटा आधार।
और यहाँ हमारे पास एंगल का मान, थीटा का मान दिया है 45 डिग्री। तो लंब यहाँ काम करेगा इस थीटा के लिए, लंब सामने वाला होगा और इससे लगा हुआ आधार होगा। तो इस तरीके से टेन 45 का जो मान निकल के आता है, वैल्यू निकल के आती है, वो है वन। बाकी के तो जो तीन अनुपात हैं, जो <clears throat> बाकी के तीन रेशियो हैं, ये इन्हीं के अपोजिट होते हैं। <clears throat> तो अगर हम लंब कर्ण को पलट देते हैं, कर्ण बटे लंब लिखते हैं, तो यह साइन थीटा ना रह के बन जाता हमारे पास कॉसेक थीटा, और यहाँ से कॉसेक 45 डिग्री का मान जो निकल के आएगा वो होगा हमारे पास root two upon root two A upon A. तो यहाँ से हमें जो वैल्यू फाइंड आउट होके मिलेगी वो रूट टू, यानी कि कॉसेक 45 का जो मान होता है वो होता है रूट टू। <clears throat> अगर इस हम इसको पलट देते हैं तो ये है कर्ण बटा आधार। तो अब ये जब हमने इसको पलट दिया तो ये अब कॉस थीटा ना रह के बन जाता है सेक थीटा। तो सेक 45 की बात करें अगर हम, तो ये हमारे पास हो जाएगा root two A upon A, और ए से ए कैंसिल होकर हमें मिल जाता है रूट टू। इसी तरह थर्ड रेशियो की जब हम बात करते हैं तो ये हमारे पास होगा, इसको पलट के लिखते हैं आधार बटा लंब, और अब ये टेन ना रह के ये बन जाता है कॉट थीटा, और कॉट 45 डिग्री की जो वैल्यू निकल के आती है तो ये होगा आधार बटा लंब, यानी कि ए बाई ए, और इस तरीके से इसकी वैल्यू भी निकल के कितनी आती है वन। तो इस तरीके से हम कुछ नया सीखने में हमने ये सीखा कि अगर साइन 45 की बात की जाए तो वो हमारे पास वैल्यू निकल के आती है one upon root two. Cos forty five की बात की जाए तो वो भी जो वैल्यू निकल के आती है वन अपान रूट टू। वहीं हम बात करेगा टेन फोर्टी फाइव की तो वो वैल्यू हमारे पास निकल के आती है वन। बाकी जो तीन रेशियो होते हैं ये इन्हीं का अपोजिट होते हैं। अगर हम लंब बटा कर्ण को बदल देते हैं तो फिर साइन थीटा ना रह के बन जाता है कॉस थीटा, और फिर इसकी वैल्यू होती है रूट टू।
यही हम कॉस थीटा आधार बटा कर्ण को अगर पलट के लिखते हैं कर्ण बटा आधार, तो ये कॉस थीटा ना रह के बन जाता है सेक थीटा, और फिर जो सेक 45 की वैल्यू आती है वो रूट टू आती है। वहीं थर्ड रेशियो की बात करें तो हमारे पास दिया है लंब बटा आधार, और जब हम इसको पलट के लिख सकते हैं, लिखते हैं आधार बटा लंब, तो कुछ नई चीज़ निकल के आती है, वो टेन ना बन के अब हो जाता है कॉट थीटा, और यहाँ से हमें कॉट 45 की भी वैल्यू वन ही मिलती है। तो इस तरीके से ये सारी वैल्यू दिए रहते हैं और आप इन्हें रटते हैं और भूलते हैं। तो चलिए अभी हमने सीखा 45 की, 45 एंगल की बात। अब हम आगे बढ़ते हैं और इस समकोण त्रिभुज की मदद से हम 60 डिग्री की वैल्यू देखते हैं। तो आप इन्हें नोट कर लीजिए, फिर मैं इन्हें मिटाता हूँ। आपको TRIGONOMETRY TABLE दिया रहता है, आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको सिर्फ दो से तीन बातें बताऊंगा जिसे आप आराम से पूरे टेबल को लिख सकते हैं। केवल आपको साइन की वैल्यू याद करनी है, उसके बाद आप आराम से पूरे टेबल को लिख सकते हैं बिना रटे, बस थोड़ा सा टाइम देना होगा। <clears throat> तो चलिए इसको मिटाते हैं। जो भी समकोण त्रिभुज की मदद से निकल के आते हैं सर्वसमिकाएँ, कहीं ना कहीं <clears throat> उनके लिए हम पाइथागोरस प्रमेय की ही मदद लेते हैं, और इन पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से हमने तीन सर्वसमिकाएँ देखी, जो हमारे क्वेश्चंस जब हम करेंगे तो हम आपको वहाँ दिखाएंगे कि किस तरीके से इसकी मदद से हम आराम से क्वेश्चंस को कर रहे होंगे। अब हम बात करने जा रहे हैं कि अगर 60 डिग्री की बात करें तो वहाँ हम किस तरीके से इसको निकाल सकते हैं। हमने नाइन, क्लास नाइन में पढ़ा था एक त्रिभुज के बारे में जिसका नाम दिया गया था समबाहु त्रिभुज। पर हम बात कर रहे हैं TRIGONOMETRY में, और TRIGONOMETRY की जो फैमिली है वो है समकोण त्रिभुज। यानी कि जब तक हमारे पास समकोण त्रिभुज नहीं होगा तब तक हम वहाँ TRIGONOMETRY की कोई बात ही नहीं करेंगे। तो यहाँ इसके लिए हम एक लंब डालते हैं, हमने इसको नाम दिया ए, बी और सी। हमें पता है कि समबाहु त्रिभुज के तीनों कोणों का मान होता है 60 डिग्री। ये रहा 60 डिग्री, ये भी रहा 60 डिग्री, और ये हमने लंब डाला है तो ये होगा 90 डिग्री, और इधर वा-, इधर वाला भी कितना होगा 90 डिग्री। ये हमारा 60 डिग्री था और अब ये हमने लंब डाला है तो ये 30 डिग्री हो गया।
हमें पता है किसी किसी आइसोलेटेड ट्रायंगल में, समबाहु त्रिभुज में भुजाएं इनकी बराबर होती है। मान लिया हमने ए बी बराबर है बी सी के, और जो ये मान लो डी है, ए डी दोनों में उभयनिष्ठ है, कॉमन है। तो सर्वांगसम हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था कॉन्ग्रेंस प्रूव करने को, वहाँ हमने सीखा था सर्वांगसम। तो यहाँ त्रिभुज ए बी डी सर्वांगसम है त्रिभुज बी सी डी के, ए बी डी, तो D C B D, C B D. इसका मतलब हम यहाँ आपको जो दिखाना चाहते हैं कि ए डी जो है बराबर है डी सी के बाई सी पी सी टी। ये आपका सर्वांगसम होता है कॉन्ग्रेंस के रूल से। अब अगर हम इस त्रिभुज को बाहर निकालें बी डी ए को, यहाँ हम बनाते हैं बी ए डी, तो ये हमारे पास है 90 डिग्री, ये रहा हमारे पास 30 डिग्री और यहाँ रहा 60 डिग्री। हमें पता है कि समबाहु त्रिभुज के तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। तो मान लिया हमने यहाँ ये टू ए है, तो ये भी कितना होगा, टू ए होगा, और ये हमारा ए हो जाएगा, क्योंकि ये हमने ए डी बराबर डी सी किया है। तो इसकी वैल्यू है ए, ये है टू ए। अब हमें तीसरी भुजा जो 60 डिग्री के लिए, इसके सामने ये लंब है, लंब का काम कर रहा है। तो अगर हमें कर्ण दिया गया है, आधार दिया गया है, तो पाइथागोरस प्रमेय की सहायता से हम लंब निकाल सकते हैं। तो रहा हमारे पास कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस का आधार का स्क्वायर। तो कर्ण दिया है टू ए का होल स्क्वायर, लंब हमें निकालना है, लंब का स्क्वायर, और आधार हमारे पास है ए स्क्वायर। तो ये हमारे पास बच्चे हो गया फोर ए स्क्वायर, इसको इधर लाएंगे माइनस का ए स्क्वायर और लंब स्क्वायर तो हमें फाइंड आउट करना ही है। तो ये हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर बराबर का लंब स्क्वायर। तो ये जब पावर इधर आएगा तो ये हो जाएगा रूट थ्री ए स्क्वायर और लंब, यानी कि लंब की जो वैल्यू निकल के आई हम इधर लिख दे रहे हैं, तो लंब बराबर रूट थ्री ए, यानी कि ये वैल्यू जो निकल के आई रूट थ्री ए। हमने अभी जस्ट फोर्टी फाइव पे एंगल की बात की है, अब हम बात करने जा रहे हैं सिक्सटी डिग्री की। तो ये हमारे पास रहा, हमने सीखा था, सीखा है साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण।
यहाँ से हमने साइन सिक्सटी डिग्री का बात करना है, तो ये साइन सिक्सटी डिग्री बराबर हो गया, लंब का काम करेगा रूट थ्री ए और कर्ण का काम करेगा टू ए, ए से ए कैंसिल हुआ और इस तरीके से साइन सिक्सटी की वैल्यू जो निकल के आती है root three upon two. Further हम बात करते हैं कॉस सिक्सटी की। तो अभी हमारे पास था कॉस थीटा, तो हम उसको लिखते थे आधार बटा कर्ण। अब हमारे पास थीटा सिक्सटी डिग्री है तो कॉस सिक्सटी बराबर होगा, आधार हमारे पास दिया गया है ए और कर्ण दिया गया है टू ए, तो यहाँ ए से ए कैंसिल हुआ और इस तरीके से हमारे पास कॉस सिक्सटी डिग्री की जो वैल्यू निकल के आती है वो होता है वन अपान टू। इसी तरह हम बात करें टेन थीटा की, तो टेन थीटा होता है लंब बटा आधार। यहाँ हमारे पास लंब दिया गया है रूट थ्री ए, लंब बटा आधार होता है बच्चे। थीटा की जगह हमने सिक्सटी डिग्री रखना है, तो टेन सिक्सटी डिग्री होता है, लंब दिया है रूट थ्री ए और आधार दिया है ए, ए से एक कट के हमें मिला रूट थ्री। बाकी के तीन रेशियो इन्हीं के अपोजिट होते हैं, तो हम उल्टा करते हैं लंब बटा कर्ण को। तो अगर हम लिखते हैं कर्ण बटा लंब, तो बच्चे अब ये साइन थीटा ना रह के बन जाता है कॉसेक थीटा। और अगर हम बात करें कॉसेक सिक्सटी डिग्री की, तो ये वैल्यू होगी टू ए अपान का रूट थ्री ए, यानी कि ये जो वैल्यू निकल के आएगी कॉसेक सिक्सटी का वो होगा root two upon root three. बात करें आधार बटे कर्ण का, तो इन्हीं का उल्टा जो होता है वो हमें अगला रेशियो अगला अनुपात मिलता है। तो हम इसे लिखेंगे कर्ण बटा आधार, तो ये अब कॉस थीटा ना रह के बन जाएगा सेक थीटा। और अब इसको हम लिखेंगे टू ए अपान ए, ए से ए कैंसिल हुआ बच्चे और ये निकल के आया है टू, यानी कि जो कॉस सिक्सटी का वैल्यू है, सॉरी बच्चे सेक सिक्सटी की जो वैल्यू निकल के आई वो निकल के आया टू। आगे तीसरा जो अनुपात है वो है टेन थीटा, और टेन थीटा जो हमारे पास होता है लंब बटा आधार होता है, और जब इस लंब बटा आधार को हम पलट के लिखते हैं तो वो अब टेन ना रह के बन जाता है कॉट थीटा। तो इसको हम लिखते हैं आधार बटा लंब, और ये अब टेन ना रह के बन गया कॉट थीटा, और ये हो गया हमारे पास, हम बात करें कॉट सिक्सटी डिग्री की तो ये होगा ए अपान रूट थ्री ए, और ए से ए कैंसिल हुआ, ये बचा वन अपान रूट थ्री। यानी कि बच्चे हमने देखा यहाँ थोड़ी देर पहले हमने फोर्टी फाइव पर काम किया और अब हम काम कर रहे हैं सिक्सटी डिग्री पर। तो यहाँ से साइन सिक्सटी की जो वैल्यू हमें मिली वो हुआ रूट थ्री अपान टू। इसी तरीके से कॉस सिक्सटी की जो वैल्यू निकल के आई वन अपान टू, और टेन सिक्सटी की बात करें तो रूट थ्री होता है, कॉसेक सिक्सटी की बात करें तो टू अपान रूट थ्री होता है, और इसी तरह अगर हम सेक सिक्सटी की बात करें तो ये टू होता है, और कॉट सिक्सटी की बात करें तो वो होता है वन अपान रूट थ्री। तो बच्चे इस तरीके से आज, आज की क्लास में भी हमने बेसिक पे काम किया, और जो अगला क्लास में होगा उसमें हम NCERT के कुछ क्वेश्चन कराएंगे एक्सरसाइज के, फिर अगर ज़रूरत पड़ी क्वेश्चन के हिसाब से तो हम फिर से बेसिक पे काम करेंगे। तो दोस्तों अगर हमारा ये लेक्चर आपको पसंद आता है तो बस थोड़ी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।